चलिए सर फटाफट से अगले चैप्टर पे आ गए हैं। अगला चैप्टर है हमारा इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी। क्या क्या एग्जाम में आ सकता है और क्या क्या पढ़ना चाहिए। इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी में state that income house property not liable to tax. ऐसे कौन कौन से इनकम है जो हाउस प्रॉपर्टी के अंदर लाइबल नहीं होता। दूसरा, पहला फार्म हाउस की इनकम, फार्म हाउस खुला होता है, income from the any building owned और ऑक्यूपाई बाय द एग्रीकल्चर के ऊपर होगा, उसके ऊपर नहीं होगा। और क्योंकि वो एग्रीकल्चर पर्पस के लिए कौन बोलता है सर, सेक्शन हमारा कौन सा बोलता है, सेक्शन टू वन ए और सी की बात करता है ये। यहाँ पे बात हमने देखा हुआ है। Property held by the charitable purpose, charitable purpose में अगर प्रॉपर्टी दिया जाता है तो उस पर भी हाउस प्रॉपर्टी तो है लेकिन उसके ऊपर टैक्सेबल नहीं होगा। Property use by own business, अपने बिजनेस के अंदर करोगे तब भी टैक्सेबल नहीं होगा। इंपॉर्टेंट है कि कौन से प्रॉपर्टी, जो प्रॉपर्टी है लेकिन उससे आने वाले रेंटल इनकम को हाउस प्रॉपर्टी में टैक्सेबल नहीं करेंगे। एक तो जो प्रॉपर्टी एग्रीकल्चर पर्पस के लिए यूज हो रहा है, नंबर दो चैरिटेबल ट्रस्ट के लिए, नंबर तीन अपने बिजनेस के लिए यूज करोगे वो टैक्सेबल नहीं होने वाले। Self occupied house, self occupied भी हमारा टैक्सेबल नहीं होता क्योंकि एनुअल वैल्यू यहाँ पे क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है, may be taken nil. Property register union local authority, आपने यूनियन लोकल अथॉरिटी में रजिस्टर करा रखा है तो वहां भी टैक्सेबल सर नहीं होने वाला। इसके बाद place of ex rule annual value, one place is occupation of the ex ruler shall be exempted, जहां पे प्रॉपर्टी को गवर्नमेंट एग्जेम्प्ट कर देगा वो भी टैक्सेबल नहीं होगा। Property for the scientific research association के लिए दिया जाएगा वहां पे भी टैक्सेबल नहीं होने वाला। प्रॉपर्टी फॉर पॉलिटिकल पार्टी को दिया जाएगा वो भी आपका हाउस प्रॉपर्टी के अंदर टैक्सेबल नहीं होगा, किसी और अदर हेड में होकर जाके हो जाएगा लेकिन हाउस प्रॉपर्टी में नहीं होगा। चलिए सर दूसरा क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी कि डीम्ड ऑनरशिप किसे बोला जाएगा। डीम्ड ऑनरशिप का मतलब मानो या ना मानो तुम्हें मानना पड़ेगा कि ये घर तुम्हारा ही है। जैसे first number deemed ownership number one section 27 कहता है, जिसके अंदर फर्स्ट होता है अगर आपने अपने स्पाउस और बच्चे को अपना कोई भी प्रॉपर्टी ट्रांसफर कर दिया तो ये प्रॉपर्टी ट्रांसफर के हाथ में टैक्सेबल हो जाएगा, ना कि ट्रांसफरी। ट्रांसफरर कौन होता है जो प्रॉपर्टी को दे रहा होता है, ट्रांसफरी कौन होता है जो प्रॉपर्टी को ले रहा होता है। मान लेते हैं हस्बैंड ने अपनी वाइफ को एक प्रॉपर्टी गिफ्ट कर दिया विदाउट एनी कंसिडरेशन या एडुकेट कंसिडरेशन, उसके सिचुएशन में हस्बैंड के हाथ में भी हाउस प्रॉपर्टी टैक्सेबल हो जाएगा। अपने बच्चे के नाम पे कर दिया उस केस के अंदर उसके पापा के ही हाथ में टैक्सेबल होगा। लेकिन यहाँ पे एक्सेप्शन केस, अगर मैं अगर बच्चा है तो बच्चा माइनर होना चाहिए, मेजर नहीं होना चाहिए। माइनर बच्चे में अगर माइनर डॉटर मैरिज भी हो जाती है तो उसको करते हैं तो वो उस मैरिज डॉटर के हाथ में टैक्सेबल होगा, ना कि उसके फादर में टैक्सेबल होगा। इस बात का आपको ध्यान रखना है यहाँ पे। इसके साथ साथ सर लेकिन यहाँ पे एक्सेप्शन ये है कि अगर आपने प्रॉपर्टी को ट्रांसफर कर दिया है, आप डाइवोर्स ले लेते हो अपनी वाइफ से और फिर आपने ट्रांसफर कर दिया है, तो उस सिचुएशन में दोनों अलग अलग टैक्स देंगे, वो क्लब क्लब कह रहा हूं हाउस प्रॉपर्टी के अंदर नहीं माना जाने वाला है।
सर अगली बात कर लेते हैं सर। अगली वे, आ, अगला कहते हैं बात number two, holder of impartible estate. Holder of impartible estate का मतलब है कि अगर आप किसी स्टेट के केयर टेकर बन जाते हो लेकिन आपके नाम पे प्रॉपर्टी नहीं है, तब भी ये आपकी ही इनकम मानी जाएगी जो कि उसका केयर टेकर है। जैसे मंदिर वगैरह में देखते हो ना, रेंटल इनकम आ रही होती है कई बार, लेकिन उसका जो केयर टेकर होता है वही एज अ ऑनर मान के उसको टैक्स दे दिया जाएगा। सेक्शन क्या बताता है, आप इसके मालिक नहीं हो फिर भी आपको टैक्स देना पड़ेगा। Member of cooperative society, cooperative society के अंदर क्या होता है कि बहुत बड़ा एक ना फ्लैट होता है, जैसे कि आप नॉर्मली जैसे जनता फ्लैट मान लो कोई भी, और बिग एग्जांपल मैं लूँ तो तारक मेहता का उल्टा चश्मा देखा होगा, पूरी सोसाइटी होती है, तो वो सोसाइटी की जो जमीन होती है ना वो सोसाइटी के नाम पे होती है, ना कि किसी एक पर्सन के नाम पे होती है। तो ऐसे सिचुएशन में वहाँ पे आपको मेंबर बनाया जाता है, उस मेंबर के हिसाब से आप प्रॉपर्टी के ऑनर बने जाते हो। तो कोई भी आप कॉर्पोरेट सोसाइटी के मेंबर हुए तब आपको ही मालिक मान के आपको ही हाउस प्रॉपर्टी के अंदर टैक्सेबल देना पड़ेगा सर। अगली बात कर लेते हैं sir, person possession is the property, यानी power of attorney. Power of attorney के केस के अंदर आपने ऑथराइज कर दिया किसी पर्सन को कि भैया आप इसके मालिक हो, तो उस केस के अंदर सर आप जो उसका पावर ऑफ अटर्नी मिलेगा, यानी वो मालिक तो नहीं होगा जिसके पास पावर ऑफ अटर्नी होगा, वो डीम्ड ऑनर मान के उसको टैक्सेबल कर दिया जाएगा। अब person acquire a right lease, अगर किसी बिल्डिंग और किसी चीज को लीज पे दे दिया बारह साल से ऊपर के लिए तो वो उसके ऊपर वही टैक्सेबल करेगा सर। ये था हमारा डीम्ड ऑनर, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद डिफाइन आपको करना है annual value, computing taxable income, house property deduction available. Annual value निकालने के लिए हमारे कुछ आपके मापदंड है, जिसके अंदर सबसे पहले हम देखते हैं म्युनिसिपल वैल्यू। म्युनिसिपल वैल्यू क्या होता है सर? म्युनिसिपल वैल्यू होता है जब कभी भी कोई ऐसा इनकम जो कि म्युनिसिपल अथॉरिटी उसका वैल्यूएशन लगा लेती है कि इसका इतना रेंट होगा, उसे म्युनिसिपल वैल्यू है। फेयर रेंट आस पड़ोस के जो भी रेंट होगा फेयर रेंट। आपका एक होता है स्टैंडर्ड रेंट। स्टैंडर्ड रेंट जो supreme court rent controlling act के हिसाब से जिन्होंने डिसाइड कर रखा है उसे बोलते हैं स्टैंडर्ड रेंट। इन तीनों में से म्युनिसिपल और फेयर रेंट में से हायर देखा जाएगा, फेयर रेंट और जो भी निकल के आता है उन दोनों और स्टैंडर्ड रेंट में से लोअर दिया जाएगा देखा जाएगा, उसको हम कंपेयर करके बनाएँगे एक्सपेक्टेड रेंट। एक्सपेक्टेड रेंट के बाद हम एक्चुअल रेंट से कंपेयर करेंगे, उन दोनों में से जो हायर होगा उसे लिया जाएगा। हायर वाला पार्ट हमारा जीएवी बन जाता है, जिसे बोलते हैं ग्रॉस एनुअल वैल्यू। उसमें से म्युनिसिपल टैक्स माइनस कर देते हैं, पेड बेसिस पे माइनस होता है, ड्यू बेसिस पे नहीं होता। अगर टेनेंट पेड कर रहा है तो वो भी माइनस करना अलाउड नहीं है। फिर माइनस करते हैं स्टैंडर्ड डिडक्शन जो कि तीस परसेंट दिया जाता है। सरकार कहती है आप किसी टाइप का भी खर्चा करिए आपको माइनस करना अलाउड है, लेकिन तीस परसेंट हम देंगे सिर्फ माइनस करना, और खर्चा आपका चाहे करो या मत करो उस खर्चे से हमें लेना देना नहीं है। इसके बाद बात करते हैं सर ट्वेंटी फोर बी। ट्वेंटी फोर बी के अंदर इंटरेस्ट का डिडक्शन है। अगर सेल्फ ऑक्यूपाइड है तो मैक्सिमम लिमिट दो लाख, सब मिला के दो लाख है, थ्रेशोल्ड लिमिट है। अगर लेट आउट है तो यहाँ पे कोई लिमिट नहीं है सर हाउस प्रॉपर्टी के लिए। चलिए सर इसके बाद बात करते हैं म्युनिसिपल टैक्स, और ये सारी बातें जो थी ना वन शॉट में मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिया। क्वेश्चन नंबर चार, explain clearly the income of the previous year regarding how the taxable compute let out the house which let out throughout the previous year which is let out remain vacant of the through. यानी बताना है सर अगर let out हुआ तो फिर से क्या करेंगे, सिंपल सी बात है, म्युनिसिपल में रेंट और फेयर रेंट हायर देखेंगे, फिर स्टैंडर्ड रेंट से लोअर कंपेयर करेंगे, फिर जो आएगा एक्सपेक्टेड रेंट, फिर एक्चुअल रेंट रिसीव, दोनों में से हायर होगा उसके ऊपर टैक्सेबल कर देंगे, म्युनिसिपल टैक्स माइनस होगा, 24A 24B देके खत्म करेंगे। 24B कोई लिमिट नहीं है, जितना मर्जी दे दीजिए क्योंकि ये let out है। दूसरी बात करते हैं आपका वेकेंट रहा तो वेकेंट के केस में हम क्या करेंगे, जो हमारा एक्सपेक्टेड रेंट आएगा, एक्सपेक्टेड रेंट और एक्चुअल रेंट में से दोनों में से जो कि हमारा हायर होगा वही टैक्सेबल हो जाएगा, लेकिन वैकेंसी को हम क्या करेंगे वहां माइनस करके चलेंगे। तो सर ये चीजें ना आप प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी इतने कर चुके हैं ना हाउस प्रॉपर्टी में ऐसा लगेगा, लेकिन इसी में से थ्योरी भी आ सकता है, तो डेफिनेटली थ्योरी पढ़ के जाना है आपने। ये चार्ट बना के जैसे समझाया हुआ है ऐसे समझा सकते हो। अगला क्वेश्चन कहता है where the house property let out vacant, ये भी हमने डिस्कस कर लिया है। तो यहाँ पे सर हमारा कैपिटल हाउस प्रॉपर्टी इनकम भी पूरी की तरीके से क्या हो जाता है सर, खत्म हो जाता है।